अपनी फिल्मों को लेकर के सुर्ख्यों में रहती हैं तो इसी के साथ साथ अपनी बेटी राहा कपूर को भी कई बार उनके साथ देखा गया है रहा कपूर को लेकर के आलिया काफी जादा कंसर्ण रहती हैं इसके बारे में खुद रनबीर कपूर ने भी जिक्र किया है लेकिन हाल में ही इंटर्व्यू में रनबीर ने कुछ ऐसा खुलासा किया आलिया भट को लेकर के जिसको सुनने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे जी हाँ, क्या है ये दिल्चस्प खुला सा देखे इस रुपोर्ट में दरिसल रण्वीर कपूर ने एक इंटर्व्यू में खुला सा किया कि कैसे आल्या भट अपनी बेटी रहा के लिए लगतार ईमेल लिखती हैं और जल्द ही रण्वीर कपूर भी इस तरीके का रास्ता अपनाना चाते हैं रन्बीर कपूर ने कहा कि आल्या हमेशा अपनी बेटी के लिए एक एमेल लिखती है और मैं भी सोच रहा हूँ कि आल्या की ही तरहा हर दिन अपनी बेटी रहा के लिए मैं एमेल लिखू दरसल रनबीर कपूर से पूछा गया था कि क्या उन्होंने कभी अपने हाथों से लव लेटर लिखा है इसके बारे में एक्टर ने कहा कि बहुत सारे लव लेटर लिखे हैं मैं हमेशा से ही बड़ा रोमेंटिक रहा हूं इसके साथ मैंने अपने माता पिता के एक दूसरे को लव लेटर लिखे हैं इसके अलावा अपनी परसनल जिंदगी को ले करके कई और बाते रनबीर कपूर ने इसे इंटरव्यू के दोरान शेयर की हैं तो देखा आपने इस रिपोर्ट में किस तरीके से एक फिल्मी अंदाज में आलिया भट अपनी बेटी को इमेल लिखती हैं हाला कि ये स्टाइल आलिया भट का हर किसी को बेहत पसंद आया फिलहाल इस वीडियो में इतना ही देखते रहें